उद्योगपति रतन टाटा का देर रात मुंबई में निधन हो गया। उन्होंने छियासी साल की उम्र में मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में अंतिम सांस ली। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, पीएम मोदी, राहुल गांधी, ममता बनर्जी समेत तमाम राजनेताओं ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। उनके निधन पर शोक जताते हुए उद्योगपति मुकेश अंबानी ने रतन टाटा को भारत के सबसे प्रतिष्ठित और परोपकारी बेटों में से एक बताया। दुनिया भर में मशहूर उद्योगपति रतन टाटा का बुधवार देर रात मुंबई में निधन हो गया। उनके निधन से देश भर में शोक की लहर दौड़ गई। उन्होंने छियासी साल की उम्र में मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में अंतिम सांस ली। रतन टाटा का अंतिम संस्कार मुंबई में पूरे राजकीय सम्मान के साथ किया जाएगा। उनके निधन पर टाटा सन्स के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन ने टाटा समूह की ओर से एक संदेश जारी कर कहा कि पद्म विभूषण रतन टाटा का योगदान अतुल्य है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा है कि रतन टाटा का अंतिम संस्कार पूरे राजकीय सम्मान के साथ किया जाएगा। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, कांग्रेस सांसद राहुल गांधी समेत तमाम राजनेताओं ने भारत के रतन रतन टाटा को श्रद्धांजलि दी। उद्योगपति रतन टाटा का पार्थिव शरीर गुरुवार तड़के मुंबई के कोलाबा स्थित उनके आवास पर लाया गया। बता दें, उद्योगपति रतन टाटा का कल देर रात मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में निधन हो गया। उनके निधन से देशभर में शोक की लहर दौड़ गई। पीएम मोदी समेत तमाम राजनेताओं ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। उद्योगपति रतन टाटा के निधन से देश में शोक की लहर है। इस बीच महाराष्ट्र सरकार ने मुंबई में आज होने वाली सभी सरकारी कार्यक्रमों को रद्द कर दिया है। महाराष्ट्र के मंत्री दीपक केसरकर ने कहा कि उद्योगपति रतन टाटा के निधन के कारण मुंबई में राज्य सरकार के सभी कार्यक्रम कल के लिए रद्द कर दिए गए हैं। उद्योगपति रतन टाटा का कल देर रात निधन हो गया है। आज उनका पार्थिव शरीर अंतिम दर्शन के लिए मुंबई स्थित एनसीपीए में रखा जाएगा। इस दौरान यहां पुलिस का बंदोबस्त रहेगा। मुंबई पुलिस के दक्षिण क्षेत्र के अतिरिक्त आयुक्त अभिनव देशमुख का कहना है, रतन टाटा के पार्थिव शरीर को सुबह दस बजे से दोपहर साढ़े तीन बजे के बीच दर्शन के लिए एनसीपीए में रखा जाएगा। सभी पुलिस व्यवस्थाएं की जाएंगी।